हेलो फ्रेंड्स मैं हूँ एड्वोगेट बियेस राव और आप देख रहे हैं लिगल तपस्वी कानूनी ज्यान के इस चर्चा के क्रम में आज हम भारती दंड सहिता की धारा इंडियन पिनल कोड की धारा 195A के बारे में चर्चा करेंगे धारा 155 का भारती दंड सहिता क्या है इसके बारे में इस वीडियो में आज आपको बताया जाएगा भारती दंड सहिता की धारा 155 ए किसी विक्ति को मिथ्या साक्ष देने के लिए धंकाना या उत्पररित करने से समंदित है जो कोई किसी विक्ति को मिथ्या साक्ष देने के धमकाएगा या उत्रवित करेगा उसे इस धारा के अंतरगत दंड दिया जाएगा इसी के बारे में धारा प्रावधान करती है जो कोई किसी विक्ति को मिथ्या सक्स देने के लिए धमकाता है उत्रवित करता है या दबाव बनाता है वह भारती दंड सहिता की धारा एक सो करता है या जिसमें वह व्यक्ति हित्बद्ध हो ऐसे व्यक्ति के शरीर और ख्याती को क्षटी कारित करने की धमकी देता है तो वह मिठ्या शक्ष देने के लिए दबाव बनाता है ऐसा माना जाता है भारती दंड सेहिता की दारा 145 A में दंडित किया गया है अर्थार्थ उसके लिए दंड का प्रावदान है ऐसे विक्ति को 7 वर्ष तक के कारवास और जुरुमाने से या दोनों से दंडित किया जा सकता है यदि मिथ्या साक्ष देने के फल्सरूप किसी निर्दोस विक्ति को मृति दंड की सजा हो जाती है या 7 वर्ष से अधिक के कारवास की सजा हो जाती है तो जूटी गवाही के लिए धमकी देने वाला विक्ति या जूटी गवाही के लिए दबाव बनाने वाला विक्ति उसी प्रकार दंडित किया जाएगा जिस तरह से निर्दोस विक्ति को सजा हुई थी अर्थार्थ जो दंड निर्दोस विक्ति को जूटी गवाही के फल्सुरूफ हुआ था वही दंड उस विक्ति को दिया जाएगा जिसने जूटी गवाही देने के लिए दबाव बनाया था भारती दंड सेहिता की धारा एक सो पच्छाणू ए इसके बारे में जूठी गवाही देने के बारे में कठोरतम प्रावधान करती है और सजा का प्रावधान बहुत सक्त है भारती दंड सेहिता की धारा एक्सो पच्चाणु ए गवाहों को पूर्ण रूप से सुरक्षा परदान करती है किन्तु जूठी गवाही का निशेद करती है भारती दंड सेहिता की धारा एक सो पच्चोनु ए गवाहों की स्वतंतरता और निश्पक्षता सुनिश्चित करती है बारती दंड सेंता की धारा एक सो पच्छोणू ए में गवाह पर दबाव बनाना या मिथ्या शक्ष देने के लिए दबाव बनाना उक्साना उत्परेइट करना धंकी देना यह एक दंडनी अपराद है साथियों यदि आपको हमारे वीडियो पसंद आया हो तो क्रप्या हमारे चैनल को सब्सक्राइब और शेयर करना मत भूलिएगा अगले वीडियो में कुछ नए कानूनी प्रशनों के उत्तर के साथ फिर मिलते हैं तब तक के लिए धन्यवाद